जो मैंने इसी keyword research टूल से एक वेबसाइट बनाई थी और जिससे हमने 20 लाख रुपए कमाए थे, वो पूरी आपके सामने रिवील कर रहा हूं, जो आपको पता चल ही गया होगा। अगर आप योजना से रिलेटेड काम कर रहे हो या किसी भी एक keyword जो आपको लगा गगनयान, अगर जैसे फॉर एग्जांपल आपको लगता है कि बहुत आगे जाने वाला है, उससे रिलेटेड साइट आज की तारीख में बना लो, ये फ्यूचरिस्टिक साइट है। अगर गगनयान सक्सेसफुल हो गया, भगवान कसम इतना ट्रैफिक आने वाला है ना उसमें, समेटते रह जाओगे। ठीक है, ये मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बता रहा हूं, कोई भी टूल वूल आपको ये बताने वाला नहीं है। स्क्रीन को पॉज करो और लिख लो, ये कहीं नहीं मिलने वाले आपको, किसी टूल में नहीं मिलने वाले जो यहां पे मैं बता रहा हूं। ठीक है, ये जो सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं ना, ये लाखों की है। सात साल की हमारी पूरी मेहनत आपके सामने खोल के रख दी है कि बायोग्राफी निश में, बिजनेस आइडिया निश में, योजना निश में, एग्जाम रिलेटेड निश में क्या-क्या कीवर्ड्स होने वाले हैं, क्या-क्या आते हैं। ये कोई भी पेड कीवर्ड्स रिसर्च टूल भी आपको नहीं बताएगा, जो सारी चीजें इस Video में मिल रही हैं। तो Video को लाइक कर दे भाई। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और धमाकेदार Video में। तो आज का Video है Free Blogging Course का पार्ट 5 और आज के Video में हम सबसे SEO में जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है Keyword Research, उसके बारे में पूरी डिटेल में बात करने वाले हैं कि keyword kya hai, Keyword Research किस लिए जरूरी होती है, इसके क्या-क्या इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, Keyword Research के फ्री टूल्स कौन से हैं, फ्री वर्ड रिसर्च के पेड टूल्स कौन से हैं, कौन सा टूल यूज करना चाहिए और Keyword Research से क्या हम कोई साइट बना सकते हैं। मैं आपको इस पूरे Video में एक अपनी खुद की निश बेस्ड साइट बताऊंगा जो मैंने इसी Keyword Research के मेथड से बनाई थी और इस साइट से पूरी साइट आपको पूरी आपको दिखा के दिखाएंगे पूरे स्टार्ट्स के साथ में, जिसमें हमने 20 लाख रुपए भी कमाए हैं। तो ये Video बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसे लास्ट तक जरूर देखिएगा। Video शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अभी ब्लैक फ्राइडे का टाइम चल रहा है। ब्लैक फ्राइडे एक ऐसा टाइम होता है, साल में सिर्फ एक ही बार आता है, जब सारी जो अमेरिकन कंपनियां होती हैं उसमें भारी डिस्काउंट मिलता है। इसी वजह से आप अगर होस्टिंग लेना चाहते हैं, अगर आप दिल से एक बार ब्लॉगिंग करना चाहते हैं और अगर डिस्काउंटेड प्राइस में जो साल की सबसे सस्ती डील अगर आपको चाहिए तो आप होस्टिंगर की तरफ देख सकते हैं। होस्टिंगर एक बहुत ही अच्छी और रिलायबल होस्टिंग है। हर नए ब्लॉगर को मैं होस्टिंगर लेने की सलाह देता हूं। सबसे अच्छी बात होस्टिंगर की मुझे ये लगती है कि इसमें मनी बैक गारंटी है, पसंद ना आए एक महीने में पैसे वापस भी हो जाएंगे। ठीक है, इससे अच्छी क्या स्कीम होगी। अच्छा, बहुत अच्छे डिस्काउंट चल रहे हैं होस्टिंगर पे, अगर आपको और डिस्काउंट चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मेरी अफिलिएट लिंक है, वहां से जाके आप जब चेकआउट करेंगे और मेरा Coupon Code डालेंगे आपको और भी डिस्काउंट मिलेगा। तो इस डिस्काउंटेड प्राइस का फायदा जरूर उठाएं। अब हम आते हैं मुद्दे पे कि Keyword Research मतलब सबसे पहले keyword, ये keyword है क्या? keyword दिल है। किसी भी सर्च इंजन का जो दिल होता है वो keyword होता है और गूगल भी एक सर्च इंजन है, इसीलिए उसका दिल keyword है। अब ये keyword है क्या? keyword होता है, अच्छा गूगल कैसे काम करता है कि आप गूगल से सवाल पूछते हो, गूगल आपको जवाब देता है, ठीक है। सवाल आप किस फॉर्म में पूछते हो? सवाल आप एक keyword के फॉर्म में पूछते हो, ठीक है। तो जवाब को आपको मिलता है। सिंपल है, आपने सवाल पूछा, गूगल ने जवाब दिया, आपने सवाल पूछा, गूगल ने जवाब दिया। वाह, कितना बढ़िया बिजनेस है, कितना आसान है, कितना मजेदार है। पर जितना आसान आपके लिए है गूगल के आंसर पढ़ना, गूगल के लिए उतना ही डिफिकल्ट है वो आंसर देना। अभी आपको बिल्कुल भी रियलाइज नहीं हो रहा होगा कि गूगल के लिए कितना डिफिकल्ट है। अब इसी से रिलेटेड मैं एक आपको बताता हूं कि keyword में जैसे एक सवाल जब आप पूछते हो तो उसका एक इंटेंट होता है, ठीक है। आपने बहुत बार यह शब्द सुना होगा इंटेंट। इनफैक्ट इसी से रिलेटेड सतीश भाई के चैनल पे मैंने seo से रिलेटेड एक Video, एक इंटरव्यू दिया था, seo क्या है। साढ़े तीन लाख के आसपास उसमें व्यूज हो चुके हैं और बहुत ही लोगों ने प्रेस किया। अगर आपने वो Video नहीं देखा है तो इस Video खत्म होने के बाद उसे जरूर देखें, आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा। और उसमें मैंने छोटी सी एक इंटेंट की बात कही थी। अब यहां पर मैं आपको डिटेल में इंटेंट बताता हूं कि सवाल जो होता है उसका इंटेंट क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल एक वर्ड है कद्दू, ओके। अब मैं अगर डालता हूं यहां पर कद्दू मतलब पंपकिन, आपको फोटो दिख रही होगी क्योंकि हर इंडिया के स्टेट्स में इसको अलग कहते हैं। जब हम एमपी में थे तो हम इस पंपकिन को कद्दू बोलते थे, ठीक है। अगर आपको पंपकिन चाहिए तो हम बोलते थे कि हमें कद्दू चाहिए। हम अब हरियाणा में आ गए हैं, हरियाणा में अगर आपको पंपकिन चाहिए तो आपको बोलना पड़ेगा पेठा, ठीक है। और यही पेठा अगर आप आगरा में हो, यूपी में हो, तो पेठा एक अलग मिठाई है, ठीक है। तो एक ही वर्ड है, आप देख रहे हैं कितना घूम रहे हैं। तो किसी ने अगर टाइप किया कद्दू तो गूगल को क्या समझ में आएगा? पेठा। गूगल को क्या समझ में आएगा? इंटेंट। आप सोच रहे हैं कि जब किसी ने सवाल पूछा तो गूगल का जवाब देना कितना डिफिकल्ट है। अब एक दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं जो मेरा बहुत ही फेवरेट है, मिठाई, ठीक है। स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा मैंने टाइप किया है मिठाई। अब मिठाई जब मैंने डाला तो मुझे लगा भाई काजू कतली दिखाओ, ठीक है। अब आप देखो कि क्या दिखा रहा है, काजू कतली नहीं दिखा रहा है। अच्छा, इस मिठाई को मैंने लिखा है M I T H A I, इसको हम एस एम एस कहते हैं, इंग्लिश भी नहीं कहते हैं, एस एम एस कहते हैं। इस एस एम एस लैंग्वेज में जब मैंने मिठाई डाला तो मिठाई नाम का एक टीवी सीरियल है जिसके रिजल्ट दिखा रहा है। आप सारे रिजल्ट देखोगे, पहला नहीं आगे भी जो आप देखोगे रिजल्ट आपको जो दिख रहा है वो उसी टीवी सीरियल से रिलेटेड दिख रहा है मिठाई। भाई साहब मुझे तो काजू, काजू कतली चाहिए, आप ये क्या दिखा रहे हो, ठीक है। मेरा इंटेंट गूगल इस बार नहीं समझ पाया। दूसरा, अब मैंने डाला हिंदी में मिठाई, मां में छोटी या की मात्रा, ये जो स्पेलिंग होती है इसको हम अपने यहां पर दीपावली वाली जो टीम है उसकी लैंग्वेज में कहते हैं देवनागरी। हम हमने देवना, देवनागरी में जब मिठाई डाला, भाई साहब क्या लाजवाब मिठाइयों के यूट्यूब डिशेस बता रहा है, ठीक है। यही तो मुझे चाहिए था, ठीक है, काजू कतली मुझे चाहिए थी, अब इसने दिखाई। अब आप देख रहे हैं कि जब हमने M I T H A I डाला और मां में छोटी वाला मिठाई डाला तो दोनों में रिजल्ट डिफरेंट आ रहे हैं। मतलब कि गूगल बहुत इंटेलिजेंट है, उसको पता है कि किस वर्ड पे क्या दिखाना है। हो सकता है मेरे लिए गलत रिजल्ट दिखा गए हो, आगे आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यों हुआ, बट एक ही एग्जाम्पल हुआ। एक और एग्जाम्पल जो मैंने सतीश भाई के चैनल पे दिया था, डिजिटल मार्केटिंग। आप डिजिटल मार्केटिंग डालोगे सबसे पहले रिजल्ट दिखाता है इंटरनेट मार्केटिंग, ठीक है। तो ये भी एक इंटेंट का फर्क है कि यूजर पूछ क्या रहा है सवाल और जवाब वहां से क्या आ रहा है, और जो जवाब है वो बहुत ही इंटेलिजेंट सूझबूझ वाले जवाब हैं, वरना गूगल इतना सक्सेसफुल नहीं होता। एक और एग्जाम्पल पे आते हैं करंट अफेयर्स वाले। अगर कोई डालता है ड्रग्स, तो अब गूगल क्या समझे कि आर्यन खान वाला ड्रग्स है या फिर पैरासिटामोल वाला ड्रग्स है। अब मैं आपसे सवाल पूछूंगा, क्या इंटेंशन क्या है यूजर का? अब आपको बोलोगे हमें क्या मतलब, क्या इंटेंशन है? अरे भाई साहब, गूगल को मतलब है और आपको भी मतलब होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर आप इस इंटेंट को समझ गए तो आप गूगल कैसे काम करता है उसको समझ जाओगे और आपको एग्जैक्टली समझ में आ जाएगा कि Keyword Research क्या है और हमें कैसे करना है। अभी तक के जो हमारे एग्जाम्पल्स हैं, क्या आपको अच्छे लगे? अच्छे लगे तो Video को लाइक जरूर कर देना। अब यहीं पे हम आ जाते हैं प्रॉब्लम पे। गूगल की प्रॉब्लम क्या है? गूगल की प्रॉब्लम है सबसे पहले इस इंटेंट को समझना और उसके बेसिस पे जवाब, जवाब देना। तो गूगल ने क्या निकाला है एक इंटेंट की, पहले तो वो ये देखता है कि मेजॉरिटी, जैसे M I T H A I उसने डाला तो मेजॉरिटी लोगों को जो रिजल्ट चाहिए था वो टीवी सीरियल से रिलेटेड चाहिए था, इसलिए उसने मान लिया कुछ लोगों के लिए गलत हो जाएगा पर मेजॉरिटी लोगों के लिए सही हो जाएगा। ऐसा ही हमारे समाज में होता है कि जब कोई डिसीजन हम लेते हैं, हमारा बड़ा बुजुर्ग कोई डिसीजन लेता है तो घर के सारे फैमिली मेंबर्स उससे खुश नहीं होते हैं। इसी तरीके से गूगल ने भी किया है कि जवाब दे दिया है जो मेजॉरिटी लोगों को अच्छा लगे। तो अब आप जब भी कोई एक आर्टिकल लिखें तो उस keyword को सबसे पहले टाइप करके देखें कि रिजल्ट क्या आ रहे हैं। इससे आपको इंटेंट भी पता चलेगा कि लोग क्या चाह रहे हैं, लोगों की क्या एक्सपेक्टेशन है। एक एक्शन मूवी की अगर आपसे एक्सपेक्टेशन है और वहां पे आप सिर्फ कॉमेडी अगर दिखाते हैं तो वो मूवी फ्लॉप हो जाएगी। तो आपको सबसे पहले आर्टिकल लिखने के पहले इंटेंट भी देखना पड़ेगा कि यूजर क्या चाहता है। जो सर्च रिजल्ट में आ रहा है वही यूजर चाहता है। अब हम आते हैं, अब आपको समझ में आ गया keyword मतलब कि सवाल, हम पूछ रहे हैं गूगल से सवाल और गूगल हमें जवाब दे रहा है, ठीक है। अब इसी keyword को कुछ कैटेगरीज में भी डिफाइन हमने कर रखा है, मोटा मोटी कैटेगरीज हमारी seo की लैंग्वेज में, वो आपके लिए जानना बहुत जरूरी है। इससे आपको इंटेंट भी पता चलेगा कि यूजर का इंटेंट क्या है। अच्छा, जो रिजल्ट भी आ रहा है ना, इंटेंट बेस्ड रिजल्ट भी आता है। फॉर एग्जाम्पल, पहला जो keyword का टाइप है वो है इंफॉर्मेशनल keyword. जैसे कोई जानना चाहता है Pavan Agrawal की एज क्या है या अमिताभ बच्चन की एज क्या है, तो आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा इस टाइप का आंसर आ जाएगा, अमिताभ बच्चन की एज क्या है। तो उसका इंटेंट क्या है कि उसको एज जानना है, इंफॉर्मेशनल keyword है, ओके। तो उसको इंफॉर्मेशन मिल गई, आपको इसी तरीके से अपना कोट करना होगा आर्टिकल। दूसरा keyword जो होता है वो होता है नेविगेशनल keyword.
नेविगेशनल मतलब फॉर एग्जाम्पल कोई मेरे ब्लॉग पे आना चाहता है और उसको मेरे ब्लॉग का यूआरएल नहीं पता, वो गूगल पे क्या डालेगा, दीपावली, ठीक है, और दीपावली डालेगा तो वहां पे सबसे पहले ऑब्वियसली दीपावली का त्योहार आएगा और सेकंड नंबर पे, क्योंकि ज्यादा फेमस दीपावली का त्योहार है, और सेकंड नंबर पे मेरा ब्लॉग आएगा। अभी दीपावली त्योहार नंबर वन आ गया है क्योंकि दीपावली जस्ट क्रॉस किया है, अदरवाइज आप दीपावली डालोगे तो दीपावली ब्लॉग आएगा। तो ये क्या हुआ कि गूगल को पता है कि इस बंदे को दीपावली के ब्लॉग में जाना है, तो इसको हम कहेंगे नेविगेशनल keyword और इन्हीं को हम ब्रांडेड keyword भी कह सकते हैं। बहुत बार मैंने बोला होगा कि पर्सनल ब्रांड बनाना है, अपने पर्सनल ब्रांड बनाना है, तो यही एक ब्रांडिंग कीवर्ड्स भी होते हैं। तीसरे होते हैं ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स। ट्रांजैक्शनल कीवर्ड्स मतलब पैसा, पैसे वाले कीवर्ड्स। जब किसी को कोई चीज खरीदनी है तो ट्रांजैक्शनल keyword होता है। For example Delhi to Bangalore flight. अब अगर किसी बंदे ने ये टाइप किया है, इसका मतलब ये हो गया कि उसको दिल्ली से बैंगलोर फ्लाइट से ही जाना है, ठीक है। बहुत हाई चांसेस हैं कि जब ये बंदा कोई सर्च कर रहा है तो एक टिकट भी बुक करे, ओके। तो आपको इस पर्टिकुलर कीवर्ड्स पे बहुत सारे ऐड भी दिखेंगे क्योंकि इसमें मोटा पैसा इन्वॉल्व है। यही अफिलिएट कीवर्ड्स भी होते हैं, जो अफिलिएट मार्केटर्स काम करते हैं, इन्हीं टाइप के कीवर्ड्स को वो टारगेट करते हैं। चौथा होता है कंपैरिजनल keyword. अब ये मतलब क्या हो, कोई कंपेयर कर रहा है। फॉर एग्जांपल आईफोन 12 और आईफोन 13 में क्या डिफरेंस है, ठीक है, मतलब वो सिंपल कंपैरिजन करना चाह रहा है। अभी उसका इंटेंट कहीं पे भी नहीं दिख रहा है कि उसको खरीदना है, हो सकता है इसके बाद वो खरीदे। तो ये कंपैरिजनल जो keyword होते हैं, आपने देखा होगा, ये हमेशा आपको टैबुलर फॉर्मेट में मिलेंगे जब आप सर्च करोगे, क्योंकि कंपैरिजन में अगर आप वर्ड्स में देखोगे तो डिफिकल्ट होता है आदमी का समझना। टेबल फॉर्मेट में जब ये कंपैरिजन आता है तो बहुत अच्छे से बंदा समझ जाता है। तो आपने देखा कि कैसे आप इंटेंट को जब समझ रहे हैं और आपको पता चल रहा है कि कंटेंट किस फॉर्मेट में भी लिखना है। पांचवा जो है वो है लोकल कीवर्ड्स। पहले लोकल seo नहीं था गूगल में, देन गूगल ने रियलाइज किया कि नहीं, लोकलाइजेशन बहुत ज्यादा जरूरी है। फॉर एग्जाम्पल आपको कॉफी पीनी है और आपने डाला कॉफी शॉप नियर मी, तो आप, अब मैं जैसे सेक्टर वन में हूं तो उसको कॉफी शॉप सेक्टर वन के आसपास का दिखाना चाहिए। अगर मैं सेक्टर 80 में हूं तो उसको कॉफी शॉप सेक्टर 80 के दिखाना चाहिए। तो ये लोकल seo से रिलेटेड keyword हो गए। जो लोकल बिजनेसेस होते हैं, गूगल माई बिजनेस वाली चीजें होती हैं, ये लोकल seo पे काम करते हैं। अगर आप इस टाइप के किसी बिजनेस या वेबसाइट बना रहे हैं तो आप इस पे ध्यान दे सकते हैं। तो ये मोटा माटी पांच टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स हो गए। और भी टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स होते हैं जिनकी कैटेगरी हम डिफाइन नहीं कर रहे हैं, पर आप जैसे ही टाइप करोगे, आपको गूगल में जब इस keyword को टाइप करोगे आपको समझ में आएगा कैसे कैसे टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स हैं। एक और कैटेगरी डिफाइंड है keyword की, वो है शॉर्ट टेल keyword और एक है long tail keyword. Short tail keyword मतलब छोटा, नाम से ही समझ में आ रहा है। फॉर एग्जांपल अगर किसी ने टाइप किया Pavan Agrawal, तो ये मैं इसको मान रहा हूं शॉर्ट टेल है, भले दो वर्ड है पर एक नाम है। अब आया Pavan Agrawal एज, ये थोड़ा बड़ा keyword हो गया। Pavan Agrawal family member name, ठीक है, कुछ भी रैंडम मैंने डाल दिया, पर ये एक लॉन्ग टेल keyword हो गया। तो ये शॉर्ट टेल और लॉन्ग टेल keyword हम क्यों बोल रहे हैं कि जितना keyword शॉर्ट होगा उसके सर्च वॉल्यूम उतना ज्यादा होगा, उतनी सर्चेज उसकी होंगी, और जितना keyword बड़ा होगा उसकी सर्च वॉल्यूम उतनी कम होगी और ट्रैफिक आना उसमें कम होगा। तो ये एक और मोटा माटी डेफिनेशन चलती है टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स की। अब एक चीज और है कि Keyword Research क्या है। अभी तक हमने जो सारी बातें करी वो keyword की थी। अब Keyword Research क्या है, उसकी इंपॉर्टेंस क्या है और हमें क्यों करना चाहिए। Keyword Research से क्या पता चलता है, जैसे एक keyword निकल के आया क्रेडिट कार्ड। अब मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस एक सिंगल keyword पे रैंक कर गए, सिर्फ एक keyword पे आप नंबर वन पोजीशन पे आ गए, आप महीने के एक करोड़ रुपए सिर्फ और सिर्फ एडसेंस से कमा सकते हैं। सिर्फ एक सिंगल keyword में इतनी पोटेंशियल है। अब आप कहोगे ऐसी की तैसी, मुझे और कोई काम नहीं करना, मैं क्रेडिट कार्ड पे काम करूंगा। अब यहां पे Keyword Research काम आती है। जब आप जाओगे और देखोगे Keyword Research टूल फिर आ जाते हैं जो हमें बताते हैं कि भाई साहब इस पे तो रैंक करना ना के बराबर है, इंपॉसिबल है। ठीक है, जहां ज्यादा पैसा होगा वहां ऑब्वियसली ज्यादा कंपटीशन होगा और वहां पे रैंक करना मुश्किल है। तो इससे आपको पता चल गया कि भाई ये keyword डिफिकल्टी है। अब सर्च वॉल्यूम भी, अब फॉर एग्जांपल एक keyword है रामचरण शुक्ला की एज। अब रामचरण शुक्ला मान के चलो कि दुनिया में एक ही इंसान है, तो उसकी एज कौन सर्च करेगा? मुश्किल से उसके रिश्तेदार विश्तेदार वो भी उनको पता है कि उसकी एज क्या है, तो कोई भी सर्च नहीं करने वाला, इनफैक्ट वो खुद सर्च नहीं करेगा। तो ऐसे keyword पे भी काम करने का कोई मतलब नहीं है जिसका सर्च वॉल्यूम ही कुछ ना हो। तो जो मोटा माटी हमें पता चलता है Keyword Research से, एक तो सर्च वॉल्यूम पता चलता है कि कितने सर्चेज होंगे इसमें, और keyword डिफिकल्टी। अब keyword डिफिकल्टी में भी फिर आ जाता है लो कंपटीशन और हाई कंपटीशन। फॉर एग्जांपल जैसे मैंने क्रेडिट कार्ड बोला था, वो हाई कंपटीशन keyword है, और राम प्रसाद शर्मा, राम शरण शर्मा की ये एज एक लो कंपटीशन keyword है। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में कि हम कौन से Keyword Research टूल यूज करें, फ्री और पेड दोनों चीजें मैं बता रहा हूं, दोनों में डिफरेंस भी बताऊंगा कि क्या है और फ्री सही है कि पेड सही है यह भी बताऊंगा। अब सबसे जो इंपॉर्टेंट हमारा Keyword Research टूल है जो फ्री में है, हम सिर्फ गूगल के लिए काम कर रहे हैं और जो most of the people recommend करते हैं वो है keyword planner. आप गूगल में टाइप करिए keyword planner, यहां पे आपको ये रिजल्ट दिखेगा, ये गूगल का ही है। सबसे नीचे आपको दिखेगा गो टू keyword planner, आप यहां पे जाइए। अब यहां पे आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स और गेट वॉल्यूम एंड फॉरकास्ट। तो अभी हम आते हैं गेट वॉल्यूम एंड फॉरकास्ट, क्योंकि हमें यही चाहिए है बेसिकली कि किसी एक पर्टिकुलर keyword का कितना वॉल्यूम है और उसकी प्रेडिक्शन क्या है। तो हमने डाला क्रेडिट कार्ड। अब क्रेडिट कार्ड का ये दिखा रहा है कि ये सर्च वॉल्यूम हो गया कि एक महीने में इस टूल के हिसाब से एक लाख से लेके दस लाख तक का सर्च वॉल्यूम है। keyword डिफिकल्टी मीडियम है, मतलब हाई नहीं है। और ये कॉस्ट वगैरह है, ये जो बता रहा है कि आपको अगर एड वगैरह चलानी है तो इसकी क्या कॉस्ट है। तो ये एक फ्री keyword रिसर्च टूल हो गया, इससे आपको वॉल्यूम पता चल गया। और इसी में अगर हम पेड टूल, अब मैं आपको बताता हूं, पेड टूल है ए एच रेफ। यहाँ पे हम आते हैं keyword एक्सप्लोरर पे। ये सिर्फ समझाने के लिए मैं बता रहा हूं, ऐसा नहीं कह रहा हूं कि ए एच रेफ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हमने लोकेशन डाल दी है इंडिया और अब हम इसको एक्सप्लोर कर रहे हैं। अब इसके हिसाब से ये है सुपर हार्ड, ठीक है, इसका अपना एक कैलकुलेशन है, इसके हिसाब से इसने बता दिया है कि ये सुपर हार्ड है। और हम जब keyword planner पे गए थे इसने बोला था ये मीडियम है। ओके, तो हमें एक चीज पता चल गई कि हर टूल बेसिकली सेम रिजल्ट नहीं दिखाता है और उसके अलग-अलग कुछ-कुछ पैरामीटर्स हैं, बट इस तरीके से आपको सर्च वॉल्यूम डिफिकल्टी पता चल गई कि कितनी है। वॉल्यूम वगैरह भी ये दिखा रहा है, ए एच रेफ वगैरह वगैरह, और भी keyword आइडियाज भी दिखा रहा है। keyword आइडियाज भी आपको गूगल keyword planner में जो पहला ऑप्शन था जहां हम गए थे वहां से आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब हम एक keyword की बात करते हैं, सुकन्या समृद्धि योजना, जो आगे हम वेबसाइट बताएंगे वो इसी से रिलेटेड है। तो अब फॉर एग्जाम्पल आपने सेलेक्ट कर लिया कि हम सुकन्या समृद्धि योजना एक आर्टिकल लिखना चाहते हैं। अच्छा, ये जो पूरा Free Blogging Course चल रहा है इसमें हमने एक पूरी एक वेबसाइट बना के रखी है पीएम मोदी योजना डॉट ओ आर जी, जो आपको अभी स्क्रीन पे दिख रही होगी। हम हमेशा इस पे कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं और इस पे आपको कुछ ना कुछ चीजें अपडेट मिलती रहेंगी, तो आपको पता चल जाएगा कि एक फ्रेश साइट जब बनती है तो कैसे बनती है। तो अब हम आते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमें एक आर्टिकल लिखना है सुकन्या समृद्धि योजना। तो जो बेस्ट टूल है, अगर हम टूल की बात करते हैं कि आपको कीवर्ड्स चाहिए, तो वो अगेन गूगल है। आप गूगल पे जाएं और डालें सुकन्या समृद्धि योजना। अब ये जो रिजल्ट दिख रहे हैं इनको कहते हैं ऑटो सजेस्ट। तो कुछ keyword हैं, जैसे सुकन्या समृद्धि योजना पे फॉर एग्जांपल आपने आर्टिकल लिखना है, तो पहले तो आपने ये कॉपी कर लिया सुकन्या समृद्धि योजना, ठीक है, ये हमारा मेन हो गया, नोटपैड में हमने कॉपी किया। उसके बाद हमें ये ऑटो सजेस्ट में कुछ keyword दिख रहे हैं, हमने लिख लिया on online interest rate Hindi calculator, ठीक है। अब जब आप ये keyword टाइप करेंगे और अंदर, तो आपको और भी मिलेंगे कि ये भी लोग क्वेश्चन पूछते हैं, तो आप ये आर्टिकल में अपने डाल सकते हैं सुकन्या समृद्धि से रिलेटेड। आप जब नीचे जाएंगे तो ये और keyword है। अच्छा, ये गूगल आपको खुद बता रहा है कि भाई साहब ये सारे सवाल यूजर पूछता है, ठीक है। तो जब गूगल कहता है पूछता है तो पूछता है, ठीक है, आपको ये सारी चीजें डालनी है। प्लस अगर आपको चाहिए कि अभी ये जो टूल आपको दिख रहा होगा keyword सर्फर, ये इतना अच्छा मुझे टूल अभी लगा नहीं, इसलिए आप इसको इग्नोर मारे, मैं टेस्टिंग के लिए कर रहा था। आपको और चाहिए कि और क्या-क्या ऑटो सजेस्ट में आ रहा है, तो देखिए यहां आ गया। अदरवाइज आप यहां डालें ए तो आपको और मिल गए ऑप्शंस, बी डालें और ऑटो सजेस्ट में मिल गए, सी डालें और मिल गए, डी डालें और मिल गए, ई डालें और मिल गए, ठीक है, आपको मिलते ही रहेंगे यहाँ पे ऑप्शन। अब इसी चीज को आसान करने के लिए ये टूल बना है कीवर्ड्स टूल डॉट आई ओ। आप गूगल में जाएंगे तो आपको ये मिल जाएगा। आप यहाँ पे जब डालेंगे सुकन्या समृद्धि योजना तो आप देखिए आपको ये सारे क्वेश्चन जो ऑटो सजेस्ट में आ रहे थे, इस टूल का काम बस यही है कि यहाँ पे सारी चीजें दिखा देना। आप वॉल्यूम ट्रेंड वगैरह पे ध्यान ना दें, ठीक है। ये आपको इतने सारे ऑटो सजेस्टेड keyword डाल रहा है कि आप ये डाल सकते हैं। ये यहाँ पे क्वेश्चंस भी बता रहा है क्योंकि पीपल ऑल्सो आस्क से लेता है, प्रपोजिशन बता रहा है, ठीक है। गूगल में ये सवाल पूछते हैं, यूट्यूब में पूछते हैं ये सवाल, इंस्टाग्राम के हैशटैग्स वगैरह आपको चाहिए। तो ये बहुत ही अच्छा एक फ्री टूल है। अगर आपको ऑटो सजेस्ट सारे कीवर्ड चाहिए तो आप यहां से यूज कर सकते हैं। बहुत सारे लोग इसको एक्सटेंसिवली यूज करते हैं। अब हम आते हैं कि कौन सा टूल बेहतर है, फ्री टूल बेहतर है या फिर पेड टूल बेहतर है। तो हम पहले फ्री टूल पे आते हैं जो गूगल का टूल है। अच्छा, जो पेड टूल है वो किसी वजह से पैसे चार्ज कर रहा होगा, ठीक है। एंड सेकेंडली उसको डेटा मिल कहां से रहा है, ठीक है, वो क्या उसका डेटाबेस कहां से आ रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जितने भी सारे टूल हैं, फ्री टूल भी आपको बहुत सारे आप वीडियोस में जाएंगे, आर्टिकल्स में जाएंगे, वो आपको इस keyword planner के थ्रू डिटेक्ट बता रहे होंगे कि कैसे प्लानिंग करना है, सर्च वॉल्यूम क्या है। अब मैं आपको बता दूं मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, क्योंकि मेरे वेबसाइट पे ट्रैफिक आता है, ये सारे टूल गलत दिखाते हैं। गूगल का टूल ये keyword planner भी गलत दिखाता है। क्यों गलत दिखाता है? क्योंकि मेरे पास जो ट्रैफिक आता है वो ऑर्गेनिक ट्रैफिक है। अच्छा, ये जो keyword प्लान चल रहा है ये गूगल एड्स का keyword planner है। ये जो मंथ, मंथली सर्च वॉल्यूम बता रहा है ना, ये बता रहा है कि भाई अगर आप एड चलाओगे तो कितना ट्रैफिक इससे आएगा, एड जब रन करोगे तो इसकी डिफिकल्टी क्या है, ठीक है, ये सारी चीजें बता रहा है। इसका ऑर्गेनिक से कोई लेना देना नहीं। और जितने भी पेड टूल्स हैं, Ahrefs, SEMrush, Ubersuggest, सब के सब कुछ अपनी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस करते हैं, पर जो मेजॉरिटी इनका डेटा सोर्स है ये keyword planner ही है। तो आपको ये जो सारी चीजें बता रहे हैं वो सारी उस पर्सपेक्टिव से बता रहे हैं कि गूगल एड के पर्सपेक्टिव से सारी चीजें बता रहे हैं, ऑर्गेनिक का इसका कोई लेना देना नहीं है। और इन टूल्स के, जैसे Ahrefs एक बहुत अच्छा टूल है, इसके कुछ और अच्छे यूजेस हैं, ये यूज मैं बिल्कुल भी नहीं मानता कि सही है। तो अगर आप keyword research टूल के बेसिस पे काम कर रहे हो, keyword डिफिकल्टी या फिर सर्च वॉल्यूम देख रहे हो, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। अब मैं इतने दावे के साथ कैसे कह सकता हूं कि भाई ये गलत है? ये अगेन हमारी सुकन्या समृद्धि वाली वेबसाइट से आपको मैं बताता हूं। अब ये मैंने फ्री टूल में सुकन्या समृद्धि योजना keyword डाला। अब ये दिखा रहा है डिफिकल्टी लो है, सर्च वॉल्यूम कुछ दिखा रहा है। ओके, हम आते हैं Ahrefs पे, ये दिखा रहा है वेरी इजी, वहां पे भी दिखा रहा था लो वेरी इजी। अब मैं गूगल पे डालता हूं सुकन्या समृद्धि योजना। आप सर्च रिजल्ट में देखिए ये सारे रिजल्ट आ रहे हैं, ठीक है। जो भी यूट्यूब के आप रिजल्ट ना देखें, जो भी ऑर्गेनिक रिजल्ट आ रहे हैं, मैं चैलेंज करता हूं आपको, जो भी ये Video देख रहा है, मैं Ahrefs को चैलेंज करता हूं, मैं ऊबर सजेस्ट को चैलेंज करता हूं, मैं मॉज को चैलेंज करता हूं, तीनों ये लो दिखा रहे हैं keyword, और आप इस keyword पे इन ये जो साइटें हैं इनको पीछे करके दिखा दो, ठीक है। अब ये तो आप बोलोगे बतौले वाली बात हो गई, और कॉन्क्रीट एग्जांपल दो। एमपीएनआरसी के नाम सबने सुना होगा, एमपीएनआरसी सारे कीवर्ड्स को इस समय पीछे छोड़ के रखा है, भाई वो किस पोजीशन पे? आप खुद सर्च कर के देखें, एमपीएनआरसी ने क्या सुकन्या समृद्धि योजना नहीं लिखा है? लिखा हुआ है। एमपीएनआरसी ने आर्टिकल लिखा है, आपको या तो पेज 5 या पेज 6 पे दिखेगा। तो आप देख रहे हैं कि कितना डिफिकल्ट है इसको रैंक करना। और ये keyword research टूल क्या कह रहे हैं? इजी है। क्यों? क्योंकि इसमें ऐड चलाना इजी है भाई। इस पे आप ऐड चलाओगे तो फटाफट चल जाएगी, आपकी ऐड रैंक हो जाएगी। तो ये जो पूरा डेटा आ रहा है ऐड के लिए, ये ऑर्गेनिक के लिए नहीं है। तो ये keyword planner भी वही चीज बता रहा है, एएचरेफ भी बता रहा है, पर एएचरेफ आपको ये नहीं बता रहा है कि ऑर्गेनिकली दिस इज इजी. तो आपने पास्ट में जितने भी एनालिसिस किए होंगे एएचरेफ से रिलेटेड कि हाँ भाई बहुत इजी, मैंने बहुत सारे Video देखे हैं कि आप गवर्नमेंट की स्कीम लिख लो, इजी, सुपर इजी, भाई साहब रैंक करके बता दो आप तो मान जाऊं, ठीक है ना, क्योंकि योजनाओं में हमने एक्सटेंसिवली काम किया है और आगे जो हमारी वेबसाइट आ रही है योजना से रिलेटेड आ रही है, डिफिकल्ट है। आप इन keyword research टूल पे इसलिए कभी भी विश्वास नहीं करना। इसके लिए keyword research टूल किस लिए काम आते हैं? बैकलिंक के लिए काम आते हैं। जब बैकलिंक वाला हमारा जब Video बनेगा तब आपको पता चलेगा कि क्यों ये इंपॉर्टेंट है। इसके लिए ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है। अच्छा पवन भाई, अब आपने बोल दिया है कि यार ये सब टूल खराब है, हम यूज क्या करें? यूज करना है आपको। अच्छा ये चाहिए ना एक्चुअली कि सर्च वॉल्यूम क्या है और keyword डिफिकल्टी क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो सारे टूल बता रहे हैं आपको, ये पास्ट डेटा दिखा रहे हैं। अब मेरा जो काम करने का तरीका है वो है फ्रेश कंटेंट पे काम करना। गूगल कहता है बिलियंस ऑफ सर्चेस डेली होती हैं, बिलियंस ऑफ सर्चेस, उसमें से 15% सर्चेस डेली, डेली 15% सर्च ऐसी होती हैं जिसका आंसर गूगल के पास नहीं होता है, मतलब कि कंटेंट अवेलेबल नहीं है। एग्जाम्पल निखिल चोपड़ा, ठीक है, अब उन्होंने गोल्ड मेडल जीता, अब उसका हम एक पर्टिकुलर Video बना चुके हैं कि कितना बथेरा ट्रैफिक आया था हमारे ब्लॉग पे, तो कैसे आया था, पूरी केस स्टडी हमने बना रखी है, तो आप वो Video भी जरूर देखना। अब वो आया, फॉर एग्जाम्पल निखिल चोपड़ा आया। अब निखिल चोपड़ा उस समय जब आया था, इन keyword research टूल, किसी भी keyword research टूल में, इनफैक्ट गूगल में भी डालोगे कुछ नहीं आने वाला। क्यों? क्योंकि इनमें तब आता है ना रिजल्ट जब कोई बंदा सर्च करता है। आज नीरज चोपड़ा के बारे में सर्च किया तो 2 दिन बाद जाके आपको गूगल रिजल्ट दिखाएगा, और जो पेड टूल्स हैं वो आपको 1 महीने बाद दिखाएंगे। 1 महीने में तो गया, गॉन केस हो गया, रात गई बात गई वाली बात हो गई, ठीक है। तो हम keyword आइडियाज लेके कहां से आए? keyword आइडियाज लेके आना है तो free blogging course part 4 देखिए, हमने पूरा बता के रखा है कि गूगल अलर्ट्स का यूज करके आप डेली कैसे keyword आइडियाज ले सकते हैं जिन पे आपके आर्टिकल रैंक करना बहुत आसान है। अगर आप उस मेथड से काम करोगे तो बहुत आसान है। अब एक और मैं बोलता हूं कि keyword research अब कैसे करें, ठीक है। एक नया keyword आया, बहुत सारे लोगों का सवाल आता है, एक नया बंदा आया, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल एक नया बॉलर आया, पहले की बात बता रहा हूं, मैंने टीम को बोला था टी नटराजन नया बॉलर जब आया था तो उनका सर्च सर इंटरनेट पे डेटा ही नहीं है, हम क्या लिखें? बहुत सारे लोगों का ये सवाल आता है कि सर जब आप कहते हो फ्रेश आर्टिकल लिखो, जब इंटरनेट पे डेटा ही नहीं है तो हम कैसे लिखेंगे? अब यहां पे ये टूल काम आएंगे आपके। कैसे टूल काम आएंगे? अब टी नटराजन है, टी नटराजन कौन है? बॉलर है, एक लेफ्ट आर्म बॉलर है, ठीक है, इंडियन बॉलर है। अब आप क्या करो कि सोचो कि इंडिया में इससे पहले और कौन सा सक्सेसफुल लेफ्ट आर्म बॉलर था, वो था जहीर खान। जहीर खान के कीवर्ड्स आप देखो तो जो जहीर खान के बारे में लोगों ने सर्च किया होगा, मोटा माटी वो टी नटराजन के बारे में भी सर्च करेंगे। तो इस हिसाब से आपको प्रॉपर सब हेडिंग्स मिल गई कि आपको टी नटराजन के बारे में क्या लिखना है, एक जो नया चीज आती है उसके बारे में क्या लिखना है। अब हम आपको बताएंगे कि इसी से रिलेटेड हमने क्या अपनी पूरी चेकलिस्ट बना रखी है। हम योजनाओं पर काम करते हैं, जब एक नई योजना आती है आपको कोई डेटा नहीं मिलता। अभी सुकन्या समृद्धि में आपने देखा था क्या अफरात लाइन लगी हुई थी कि ये सब हेडिंग है, ये भी पूछ रहे, ये भी पूछ रहे, ये भी पूछ रहे। जब नई योजना आती है ना, कुछ नहीं होता। हम कैसे काम करते हैं ये मैं आपको अपनी शीट दिखाता हूं। अब ये हमारी शीट है। मैंने आपको बताया था कि हम लोग रूल बुक बनाते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ राइटर्स या काम करते हैं, कंटेंट राइटर्स, तो उनके पास रूल बुक होनी चाहिए कि किस रूल बुक को फॉलो करें। तो आप, आप ये देखो, ये योजना है, कोई भी नई योजना आई, ठीक है, ये आपको सारे कीवर्ड्स दिख रहे होंगे, ठीक है, आपको देखना है, आप आ, लिख लो। अच्छा ये काम करो, एक कॉपी पेन लो, नोट करो, लिख लो ये सारे कीवर्ड्स, स्क्रीन को पॉज करो और लिख लो। ये कहीं नहीं मिलने वाले आपको, किसी टूल में नहीं मिलने वाले जो यहां पे मैं बता रहा हूं, ठीक है। ये योजना के हो गए। Niche business idea, business idea से रिलेटेड हम एक्सटेंसिवली पूरा Video बना चुके हैं, पैंसठ हजार या सत्तर हजार के आसपास व्यूज हो चुके हैं उसके, वो भी आप देखिए। ये देखिए चेकलिस्ट उसकी ये बनी हुई है कि क्या क्या उसकी सब हेडिंग्स होनी चाहिए। ये जो हमारा कंटेंट राइटर है उसके पास पहले से सारी चीजें होती हैं कि हमें इस सारी चीजों पे लिखना है, ठीक है। बायोग्राफी, निखिल चोपड़ा आया, बायोग्राफी क्या क्या लिखना है, सारी चीजें ये देखो, ठीक है, सारी चीजें हैं भाई। Video को पॉज करें आप और सारी चीजें लिखें कि क्या आने वाली हैं। अच्छा, अब ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ यही है, एक कोई पर्टिकुलर बंदा आएगा वो किसी कारण से फेमस होता है, वो सारी चीजें तो लिखनी है, पर मैं बोल रहा हूं मोटा माटी ये सारी चीजें होती हैं। किन्हीं लोगों के लिए कुछ सब हेडिंग्स एप्लीकेबल होंगी, कुछ नहीं होंगी, ये आपको अपने दिमाग लगा के ये सारी चीजें करना है। अब अगर आप एग्जाम से रिलेटेड करते हैं तो ये सारी सब हेडिंग्स हैं, इतनी सारी सब हेडिंग्स आप देखिए, ठीक है। Video को पॉज करो, सारी सब हेडिंग्स लिखो अपने पास में क्या है। ये जो सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे रहा हूं ना, ये लाखों की है। सात साल की हमारी पूरी मेहनत आपके सामने खोल के रख दी है कि बायोग्राफी निश में, बिजनेस आइडिया निश में, योजना निश में, एग्जाम रिलेटेड निश में क्या क्या कीवर्ड्स होने वाले हैं, क्या क्या आते हैं। ये कोई भी पेड कीवर्ड्स रिसर्च टूल भी आपको नहीं बताएगा जो सारी चीजें इस Video में मिल रही हैं। तो Video को लाइक कर दे भाई। अब हम आते हैं जो मैंने इसी keyword research टूल से एक वेबसाइट बनाई थी और जिससे हमने बीस लाख रुपए कमाए थे, वो पूरी आपके सामने रिवील कर रहा हूं, जो आपको पता चल ही गया होगा, सुकन्या समृद्धि अकाउंट योजना डॉट इन।
प्लीज इसको जाके चेकआउट करो, ठीक है। ये वेबसाइट क्यों चली इसका रीजन बताता हूं। नंबर एक, ये हमने वेबसाइट तब बनाई थी जब सुकन्या समृद्धि योजना बिल्कुल नई नई आई थी। अभी मैंने आपको चैलेंज किया था कि कोई माइकल आलो सुकन्या समृद्धि योजना में इस समय रैंक करके बता दे। किस गारंटी पे बोला था ये मैं बताता हूं, क्योंकि होता क्या है ना, सुकन्या समृद्धि जब बंदा आता है तो अकाउंट खुलवाना होता है उसको। कहां खुलवाता है? एसबीआई में खुलेगा, आईसीआईसीआई में खुलेगा, पीएनबी में खुलेगा। अब यही साइटें रैंक कर रही हैं। हम बोलते हैं ना लोगों से जाके कि एसबीआई में जाओ अकाउंट खुल जाओ खुलवाओ, आईसीआईसीआई में जाओ अकाउंट खुलवाओ। तो जब चीज पुरानी हो जाती है तो हम ही लोग बोलते हैं कि भाई वहां चले जाओ, तो वही रैंक करेगा ना, हम थोड़ी ना रैंक करेंगे। पर शुरू में जब चीज नई नई आई थी, ये जो गवर्नमेंट पोर्टल्स होते हैं इनको इंफॉर्मेशन अपडेट करने में टाइम लगता है। मैं आपको एक बहुत ही इंटरेस्टिंग किस्सा बताता हूं कि इसमें, अच्छा अभी बहुत सारे लोग इस बात से लेके अचरज होंगे कि इस यूट्यूब चैनल पे भाई साहब मैं सारे कमेंट रिप्लाई कैसे करता हूं, ठीक है। और या तो मैंने कुछ नया तरीका निकाला है इस यूट्यूब चैनल को सक्सेसफुल बनाने का कि मैं कमेंट्स रिप्लाई कर रहा हूं, नहीं, ऐसा नहीं है। मेरा शुरू से ही ये शौक रहा है कि जो मेरा यूजर है, जो मेरा कस्टमर है, वो मेरा भगवान है, उससे मुझे उसके सारे क्वेश्चंस मुझे अच्छे से आंसर करने हैं। यूट्यूब में भी मैं आपकी चीजें समझता हूं, 100% मुझे भी नहीं पता होता है, परंतु जो चीजें पता होती हैं मैं आपको बताता हूं, प्लस सुनता भी हूं आपकी चीजें, ठीक है। अभी क्या हुआ है, अभी आपको इसमें कमेंट्स नहीं दिख रहे होंगे, इसके रीजन मैं बाद में बताऊंगा। अभी मैं archive.org में जाता हूं, ये archive.org में मैं गया, मार्च 30 2016 का आप देख लेना, सुकन्या समृद्धि अकाउंट, थोड़ा सा यूआरएल डिफिकल्ट है, सुकन्या समृद्धि अकाउंट योजना डॉट इन, ठीक है, ये एग्जैक्टली जाके आप डालना, ठीक है। अभी जब हम archive.org में गए तो आप देखना कि 389 सिर्फ होम पेज पे इतने कमेंट्स हैं। हर कमेंट का भाई साहब आपको रिप्लाई मिलेगा सुकन्या समृद्धि की टीम से, मतलब मैं ही हूं टीम, सब सारे आंसर मैंने कर रखे हैं, सारी चीजें आपको आंसर यहां पे मिलेंगी। इसका फायदा क्या हुआ? टाइम वेस्ट क्यों करता हूं मैं? टाइम वेस्ट नहीं है। पहली चीज, एक स्कीम नहीं आई है, ओके, सारी इंफॉर्मेशन इंटरनेट पे भी अवेलेबल नहीं है, तो जब लोग सवाल पूछते हैं तब मुझे पता चलता है कि भाई साहब ये ये सारी चीजें भी हैं और हमें ये ये सारी चीजें लिखनी है। अच्छा, keyword research टूल में आया, एक सर्च आया उस समय कि लोग सर्च कर रहे हैं सुकन्या समृद्धि योजना इन एसबीआई। हमने कहा यार जब एसबीआई के बारे में सर्च कर रहे हैं तो पीएनबी भी करेंगे, एक्सिस बैंक भी करेंगे, आंध्रा बैंक भी करेंगे। हमने इन इन पर्टिकुलर कीवर्ड्स पे भी आर्टिकल लिख लिए, पहले से ही लिख लिए, ठीक है। अज्यूम करते हो, थोड़ा सा दिमाग भी लगाना होता है, इसी वजह से ये साइट चली थी। अभी इसके अंदर घुस के मैं सारे स्टैट्स भी आपको दिखाऊंगा। तो आप देख रहे होंगे ऊपर ही उस समय जब हम काम करते थे हमारा मेन्यू बार ऐसे होता था, interest rate, tax benefit, drawbacks, advantages, withdrawal rules, key features, list of banks, premature closure. ये पीपीएफ की तरह स्कीम थी तो पीपीएफ वर्सेस S S A comparisional keyword हो गया, age limit, documents required, who can operate, ये सॉरी सॉरी ये तो सिर्फ कुछ है, अंदर और भी सारी चीजें हैं जो हमने डाल रखी है और कोई भी सवाल पूछता था हम इसका आंसर करते थे, ठीक है। सिर्फ इस वजह से हम इस पर्टिकुलर साइट में रैंक हुए। अच्छा, आज आप क्या इसी तरीके से सुकन्या समृद्धि योजना की साइट बनाओगे, रैंक करोगे? बिल्कुल नहीं करोगे। मैं करूंगा नहीं, ये भी फेल हो गई। क्यों हो गई? मैंने रीजन बताया कि भाई जो ओरिजिनल साइट जिनको आना चाहिए था वो आ चुकी है। अब आप कैसे करोगे कि इस तरीके की साइट बनाओगे? जब मैंने निश वाला Video बनाया था वहां पे आपको बोला था कि भाई योजनाओं पे हमने एक्सटेंसिवली काम किया है और हमारी योजना बेस्ड कुछ निशेस भी हैं, ये सिर्फ एक है, ठीक है। ऐसा पुटारा ही है मेरे पास, आप मेरे साथ है ना जुड़े रहो, भानुमति का पुटारा आपके सामने खोलता रहेगा, ऐसी है ना जादू भरी साइटें आपके पास और आती रहेंगी। अगर आप योजना से रिलेटेड काम कर रहे हो या किसी भी एक keyword जो आपको लगा गगनयान, जैसे फॉर एग्जांपल आपको लगता है कि बहुत आगे जाने वाला है, उससे रिलेटेड साइट आज की तारीख में बना लो, ये फ्यूचरिस्टिक साइट है। अगर गगनयान सक्सेसफुल हो गया, भगवान कसम इतना ट्रैफिक आने वाला है ना उसमें समेटते रह जाओगे, ठीक है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे बता रहा हूं, कोई भी टूल वूल आपको ये बताने वाला नहीं है, ठीक है। तो हमने इस तरीके से काम किया। अब हमने किसने इसमें कितने आर्टिकल लिखे थे जब ये रैंक हो गया, विश्वास नहीं मानोगे, मुश्किल से पचास। सारे keyword जो सर्च होते थे या हो सकते थे सब पे हमने आर्टिकल लिखवाया और अच्छे से इंटरनल लिंक बनाई, प्लस सारे यूजर्स के क्वेश्चन के आंसर किए। अच्छा, जब यूजर कोई क्वेश्चन करता है तो उसको पता है कि आंसर तुरंत नहीं आएगा, वो अगले दिन फिर आता है आंसर देखने के लिए, ठीक है। तो इससे भी बहुत ज्यादा रेपुटेशन बढ़ी। अब इस साइट का चलने का एक बहुत बड़ा रीजन था बैकलिंक। अब आप लोग बोलोगे, जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हो वो कहते हो कि यार सर आप तो बोलते हो बैकलिंक मत बनाओ, तो मैं बोलता हूं बैकलिंक मत बनाओ, बट बैकलिंक अपने आप भी बनते हैं। बैकलिंक सबसे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है एक वेबसाइट को चलाने का, परंतु सब कुछ नहीं है। अब मैं बताता हूं क्यों नहीं है। जब ये साइट बनी थी सुकन्या समृद्धि योजना, अभी मैं इसका जब मैंने बताया था कि ए एच रेफ में जब आप जाओगे तो एक चीज के लिए आपको अच्छी है कि भाई आपको बैकलिंक के बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अब मैंने डाला ये सुकन्या समृद्धि योजना, अब मैं बैकलिंक पे गया, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, एक बैंक ने हमें बैकलिंक दी है। अभी नहीं दिख रहा होगा आपको, जब बनी थी तो आईसीआईसीआई बैंक ने हमें बैकलिंक दिया था, कुछ गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने भी हमें बैकलिंक दिया था जो अब रिमूव हो गए हैं क्योंकि अब उन्होंने ओरिजिनली समझ में आ गया कि नहीं भाई एसबीआई को हमें हमें लिंक देना चाहिए, ओके। और जो आईसीआईसी की बैंक है उन्होंने पोस्ट ऑफिस को लिंक दे दिया, पर शुरू में हमें दिया था। आपको लग रहा है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का बैकलिंक मैंने बाई किया होगा यार, बनाया होगा, बना के देख लेना यूनियन बैंक में आपका बन जाए। अगर बनानी होता मैं दीपावली में नहीं बना लेता, ठीक है, इतना आसान है क्या बनाना? और जो गवर्नमेंट एक्सपायर्ड डोमेन आपको चल मिल रहे हैं उनकी कीमत क्यों है? इन्हीं बैकलिंक की तो सिर्फ तो बचे हैं, जो बैकलिंक की वजह से तो है, जो इंपॉसिबल है बनाना और उन लोगों को मिल रखे हैं। इस वेबसाइट को यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का बैकलिंक मिल रखा है और मैं बताऊंगा अगर हिस्टोरिक है, मुझे देखना नहीं आता हिस्टोरिक है, आपको पता चलेगा। आईसीआईसीआई बैंक और गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर ने भी हमें बैंक बैकलिंक दे रखा था। अब इसका क्या फर्क पड़ा ये मैं आपको उस वेबसाइट लॉग इन करके बताता हूं। अब ये मैंने लॉग इन कर चुका हूं। अब मैं जेट पैक में जाता हूं। आपने जितने भी पुराने मेरे, अच्छा मैंने अभी तक अपनी बहुत सारी वेबसाइट बता चुका हूं, रिवील कर चुका हूं। एक मेरी फेल्ड वेबसाइट रिवील कर चुका हूं, फ्री ऑनलाइन इंडिया, प्लस मेरी फर्स्ट सक्सेसफुल वेबसाइट भी रिवील कर चुका हूं, ट्रैफिक चालान वीडियो आ चुका है, और भी अपनी वेबसाइट भी रिवील कर चुका हूं। ये दीपावली तो आपको पता है, और ये भी एक अपने वेबसाइट मैंने रिवील कर दी, सुकन्या समृद्धि योजना। अभी अचानक से इस पे ट्रैफिक बढ़ गया है, कुछ रीजन से बढ़ा है, अभी वो मैं नहीं बताऊंगा। अभी मैं आपको हिस्टोरिक डेटा बताता हूं। ये हिस्टोरिक डेटा बताइए, जेट पैक एक्चुअली शायद थोड़े दिन बाद हमने इसमें लगाया था, इसलिए शुरू से आपको ये ट्रैफिक दिख जाएगा। बट आप ये देखिए कि पर डे शुरू से 2000, 1000, 500, 1300, 2500, 18000 पर डे तक इसका ट्रैफिक गया है। ओके, ये उसका पूरा हिस्टोरिक डेटा है जो मैं आपको हमेशा बताता हूं, ठीक है। और फिर हमारा ट्रैफिक धीरे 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 गिरने लग गया, क्योंकि इस टाइम तक जो गवर्नमेंट वेबसाइट्स थी उस पर अच्छा डेटा आ चुका था और बाकी लोग भी, इनफैक्ट हम लोग भी उनकी तरफ रीडायरेक्ट करने लग गए थे कि अगर आपको अकाउंट खुलवाना है ये एसबीआई का लिंक है, ठीक है। हम जो एक अच्छा साइट ओनर होता है वो हमेशा यूजर की चिंता करता है और भले ही उसका नुकसान हो जाए वो पॉइंट करेगा कि ये सही है। हमने भी एसबीआई की तरफ पॉइंट किया, पोस्ट ऑफिस की तरफ पॉइंट किया और हमारी रैंकिंग गिर गई। अब टोटल ट्रैफिक आप देख लो, इसका 94 लाख व्यूज आ चुके हैं। बहुत सारी मैं अपनी वेबसाइट रिवील कर चुका हूं जिसमें करोड़ों में व्यूज आ चुके हैं, ये वन ऑफ देम है। और इसमें हमने इतने व्यूज में कम से कम 20 लाख रुपए कमाए थे। मैंने प्रूफ करके आपके सामने ये रख दिया। आप प्लीज कमेंट बॉक्स में ये भी बताना, आपने और कोई ऐसा यूट्यूबर देखा है जिसने खोल के अपनी वेबसाइट ऐसे बताई हो? वो अपना ट्रैफिक बता देंगे, अपना पैसा बता देंगे, पर ऐसे ट्रैफिक खोल के ओपन करके क्या उन्होंने डेटा दिखाया? प्लीज कमेंट में बताइएगा। अब ये फेल क्यों हुई? मैंने आपको रीजन बता दिया, बैकलिंक्स, कि भाई जो ऑथेंटिक बैकलिंक्स थे वो गवर्नमेंट बैंक को चले गए, हमारे पास नहीं आए थे, फेल हो गए। अब इससे आपने क्या सीख ली? सीख ली कि आप हिस्टोरिक Keyword Research का यूज करो, बट सर्च करो कि कौन से नए ऐसे कीवर्ड्स हैं जिस पे आपको काम करना है। नए चीजों में माइक्रो निश साइट बनाओगे, आपको बहुत सारे लोग मिल जाएंगे, बोलेंगे कि बेस्ट लैपटॉप्स पे आप एक अफिलिएट वेबसाइट बना दो। बहुत मुश्किल है चलना, क्योंकि बथेरे लोग बना चुके हैं, ठीक है। पर कोई नया आ रहा है keyword अफिलिएट मार्केटिंग, 15% गूगल कहता है कि ऐसी सर्चेज होती हैं जिनका आंसर नहीं पता है, उनसे रिलेटेड सोचो। मैंने एक Video बनाया था क्वेश्चन हब से रिलेटेड, प्लीज जाके देखना आप उसमें। मैंने उसमें वहीं सर्च करते करते आपको बता दिया था कि 5 ऐसी निशेस जो फ्यूचरिस्टिक हैं, क्वेश्चन हब हमें बता रहा है, उस पर काम करो और जब आप काम करोगे तो आपको सक्सेस मिलनी ही मिलनी है। अब एक और क्वेश्चन आया था कि भाई जो Keyword Research टूल हैं वो रीजनल लैंग्वेज का जो कंटेंट है उसका सही डेटा नहीं दिखाते। तो मैं आपको बताऊं, नॉर्मल भी कौन सा सही दिखा रहे हैं, ठीक है, आप रीजनल की बात करोगे, आप सुकन्या समृद्धि योजना, अगर आपको रिसर्च ही करनी है, आपको सुकन्या समृद्धि फॉर एग्जांपल की साइट बनानी है, इंग्लिश में रिसर्च कर लो और आप अपनी बंगाली में ट्रांसलेट कर लो, हिंदी में ट्रांसलेट कर लो, keyword ही तो करना है ना कि क्या keyword आने वाला है, वैसे करके काम करो। रिसर्च जो करो, हमेशा मेरा मानना है इंग्लिश keyword पे करो और फिर आप अपनी रीजनल लैंग्वेजेस पे काम करो उस पर, ठीक है ना। रीजनल लैंग्वेजेस का जमाना है, रीजनल लैंग्वेज ही आगे जाने वाली है, उसी पे ही आगे जाके काम करना है। गूगल ट्रेंड्स, आपको अगर पास्ट keyword की आ, देखना है कि एक ऑथेंटिक तरीका मैं बता रहा हूं कि जिससे आपको सर्च वॉल्यूम पता करना है, तो गूगल ट्रेंड्स एक तरीका है जहां से आप जाके देख सकते हो कि हिस्टोरिकली क्या ये ऑर्गेनिक है। अच्छा, अभी Keyword Research जो टूल था ना हमारा, वो keyword planner, वो बता रहा था पेड वाला, तो जो ट्रेंड्स है उसमें एक्चुअल आपको पता चलेगा, उसमें एग्जैक्ट नंबर नहीं होता। अच्छा, गूगल भी सारे नंबर क्यों नहीं देता आपको बताओ भाई, वो भी तो पैसे कमाने बैठा है ना, सारी चीजें कैसे बताएगा, ठीक है। मैंने किसी एक Video में बताया था, मैं आपको कमेंट बॉक्स में बता दूंगा कि किसमें मैंने बताया था कि बिजनेस आइडिया वाला जो Video था, ठीक है, बिजनेस आइडिया वाला Video या माय फर्स्ट सक्सेसफुल ब्लॉग वाला जो Video था, उसमें जाके देखना, मैंने कंपैरिजन करना सिखाया था कि जब आप टाइप करोगे तो कैसे आप गूगल ट्रेंड से बता सकते हो कि सर्च वॉल्यूम क्या है। पर काम करो, इस पे भी रिलाई मत करो, करते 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 एक keyword आपकी जिंदगी बदल सकता है। हो सकता है सात साल आपको लग जाएं क्रेडिट कार्ड पर रैंक करने के लिए, पर एक बार अगर क्रेडिट कार्ड पर पे रैंक हो गया तो एक करोड़ रुपए महीने आप उससे कमा सकते हो। अब हम मैं बताऊंगा कि Keyword Research का ये मेरा Video यहीं पे एंड होता है। अगर कुछ चीजें अभी भी मेरे से मिस हो गई हैं तो मैं क्षमा चाहूंगा, आप प्लीज कमेंट करें, मैं ट्राई करूंगा उसको नेक्स्ट वीडियोस में कवर करने का। और ब्लॉगिंग कोर्स का जो नेक्स्ट Video आने वाला है वो ये आएगा कि कैसे एक SEO ऑप्टिमाइज्ड आर्टिकल लिखें। Keyword Research की जो हमने सारी बातें यहां करी थी, पहले तो आप ये बताना कि इस तरीके की रिसर्च, इस तरीके की बातें आपने पहले कभी सुनी है कि नहीं सुनी है। जब हम आपको Keyword Research ऑप्टिमाइज कैसे आर्टिकल लिखें, जो Free Blogging Course पार्ट सिक्स का Video आएगा, आपको बहुत ज्यादा मजा आने वाला है, आपको बहुत वैल्यू मिलने वाली है। एक और चीज, बैकलिंक मैंने बोला कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बैकलिंक से रिलेटेड जिस दिन Video आएगा ना, आपके दिमाग के नट बोल्ट हिल जाएंगे कि भाई साहब इस तरीके से तो हमने सोचा ही नहीं है कि बैकलिंक होता है, काम करता है और हमें ये करना चाहिए। तो चलिए अब इस Video को यहीं पे ही एंड करते हैं। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये Video अच्छा लगा होगा। अगर आप यहां तक देख रहे हैं तो Video को लाइक करें, और जो बंदा पहली बार मेरी शक्ल देख रहा है, मैं हूं Pavan Agrawal, मेरा एक ब्लॉग है दीपावली, जो इंडिया में टॉप रैंक करता है, और मैंने एक न्यू ईयर रेजोल्यूशन लिया था कि मैं ब्लॉग रिव्यूज करूंगा, मैं ब्लॉग रिव्यू करता हूं। अगर आपको ब्लॉग रिव्यू में पार्टिसिपेट करना है, आप गूगल पे टाइप करें blog review participate Pavan Agarwal, आपको हमारी एक और वेबसाइट दीपावली SEO टिप्स मिल जाएगी, जहां पूरा प्रोसेस है कि कैसे आप ब्लॉग रिव्यू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। प्लस Free Blogging Course के बाकी के वीडियोस भी देखो यार, बहुत नॉलेजेबल है, बहुत ज्यादा वैल्यू मिलने वाली है। तो Video को फिर हम एंड करते हैं यहां पर। Video को लाइक कर देना, Video को शेयर कर देना और हमारे channel learn and earn with Pavan Agarwal को सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you very much.